नमस्कार दोस्तों मैं हूं कुणाल और आप देख रहे हैं आपका अपना क्लास्वूंट ग्यान अभयां चलिए आज इस वीडियो में सिखेंगा क्लास नाइन्थ के एक्सराइज 13.8 का कोश्चिन नंबर वन तो कोश्चिन नंबर वन हमार पास सब्सक्राइब वॉल्यूम आपको फाइंड करना है जिसका रेडियस दे रखा पहला दो कोश्चिन में है पहला दे रखा है और दूसरा दे रखा 0.63 सेंटिमेटर तो चलिए इसका सॉलूशन लेते हैं सबसे पहले पहले पार्ट का यहां पर हमें दे रखा है कि रेडियस इक्वाल टू दे रखा है 7 सेंटिमेटर तो वॉल्यूम आप स्पेर क्या जाता है वॉल्यूम आप स्पेर खोर अपॉब एक और फॉल्यूम आप उपन थी पाई आर क्यूब तो अब यहां पर लेते हैं इसका वैल्यूः आपको ले लेना है 22 अपन 7 क्यूविक अगर आप इसग्षिच के उपर देखा हुआ है कि पाई इकॉल्यूट टू तो वहां पी लिखा हुआ है और इसके आर का वेल्यू आपके पास किया है 7, तो 7 के उपर पावर 3, तो यह आपर लिख लाएंगा ऐसे पावर 3, अब क्या हो जागा, 4 अपॉन 3, मल्टिप्लाइड वाय में 22 अपॉन 7, मल्टिप्लाइड वाय में 7 इन्टु 7 इन्टु 7, ठीक है, चुकि 7 के उपर पावर 3 था, इसलिए आपने यह 3 टाइम्स लिखा, अब 1 7 से 1 7 कैंसल हो जा रहा है, अब क्या बच रहा है आपके पास, 4 इन्टु 22 इन्टु 7 इन्टु 7, अब आपको इसको मल्टिप्लाइ कर ले ना है, मुल्टिप्लाइ करने के पास जो आएगा आपको यहां पर लिख ले ना है, तो सबसे पहले नीचे देखते हैं, क्या हो जा रहा है, यहां जाएगा 4 312, ठीक है, आप इसको क्या करना है myskin fraction में लिख देना है, तो चलिए, 10 11 2 और 222 हो जा रहा है तो 3 7 जा 21 और यह जागा 1 अपन 3 cm3 यहां भी लिख लेंगे cm3 ठीक है cm3 तो यह होगी हमारा final answer यह 1st part हमारा समझने में आपको बहुत ही असान भी होगी अब चलिए 2nd part के तरफ चलते हैं 2nd part हमारे पास है रेडियास इक्वाल टू 0.63 मीटर ठीक है अब यह मीटर में दे रखा है और यह cm में अगर यह cm में था तो answer भी हमारा cm में आया और अगर यह मीटर में तो इसका answer हमारा किसी में में आगा मीटर में आगा तो चलिए इसका अब निकालते है वॉल्यूम वॉल्यूम इक्वाल टू क्या हो जागा 4 अपॉन 3 और यह जागा 4 अपॉन 3 लिखा हमने 4 अपॉन 3 और यह पाई के जिगा 22 अपॉन 7 लेना है और आर के जिगा आपको ले लेना है 0.63 और 63 के ओकर पावर 3 है तो इसको 3 टाइम से ले लेना है यह जागा 0.63 इंटू 0.63 एक बार आप एक स्टेप यह जंप कर सकते हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं आप इसको आप आगे शॉल्ब कीज़े तो यह जागा 7 बंज़ 7 और 7 9 ज़ग सिक्स्टी थी तो यह जागा 0.09 आप इसको 3 से करेंगा तो यह जागा 3 बंज़ 3 और इसको किया तो 0.03 अब आपके पास आ रहे है 4 इंटू 22 इंटू 0.03 इंटू 0.63 और इंटू 0.63 इंटू 0.63 शबको आपको मल्टिप्लाइ कर लेना है इसको मल्टिप्लाइ करके जो आगा यह आंसर लिख देना है ठीक ह तो इसको मल्टिप्लाइ करेंगे तो मल्टिप्लाइ करने के बाद यह आ जाएगा 1.05 और यहां पर मीटर के उपर पावर 3 और इस तरह से होगा हमारा फाइनल आंसर तो यह हमने सटेंड पार्ट भी कम्प्लीट कर लिया उमीद है यह वीडियो आपको बहुत ही ज्यादा पसंद को इसे और अब आद उसे अ democratic आपने अएंगाऊ बूS नहीं किया इस चैनल को सबस्क्राइब के जैंड शूंबॉब पर वीडियो के साथ इस वीडियो को देखने के लिशे आपका बहुत बबहुत दन्यद्स का